गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। सो, कैसे हैं दोस्तों आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। और दोस्तों आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर engineering drawing में आप लोग orthographic projection नहीं पढ़ा रहे हैं, तो प्लीज़ करके उसको स्टार्ट करिएगा। सो दोस्तों आज हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग दोस्तों orthographic projection को ही स्टार्ट करने वाले हैं। सो सबसे पहले तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो में कंटिन्यू बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल भी भगाना नहीं है, ठीक है। बिल्कुल स्लोली चलाइएगा, हर एक पॉइंट्स को समझिएगा, हर एक पॉइंट्स को नोट कीजिएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों जो हम लोग प्रोजेक्शन पढ़ने वाले हैं, यानी कि जो orthographic projection आज हम पढ़ने वाले हैं, वो आपके एग्जाम में आता है दोस्तों ट्वेंटी मार्क्स का, यानी कि बीस नंबर का। कभी अठारह का आता है और कभी बीस नंबर का आता है, ठीक है ना। और ये आता ही आता है, कभी हो जाता है कि ये ना आए, ठीक है, वरना ये आपके एग्जाम पेपर में आता ही आता है दोस्तों आपका orthographic projection. और एक बात और नोट कर लीजिएगा कि ये आपका नेसेसरी होता है, यानी ये दोस्तों अनिवार्य है आपको एग्ज़ाम में करने के लिए, ठीक है। यानी कि अगर आपके एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चंस दिए हैं और उसमें से कुछ छूट आपकी दी है, यानी कि अगर आपके मान लीजिए छः क्वेश्चंस हैं और उसमें से बोला है कि पाँच क्वेश्चंस करिएगा, तो उसमें से आपको जो orthographic projection वाला क्वेश्चन होगा वो करना ही होगा, उसको आप स्किप नहीं कर सकते। ये मेरी बात अभी नोट कर लीजिएगा। आपको अगर लगता है कि हमारा जो orthographic projection है अगर नहीं भी पड़ा हुआ है तो उसमें तो हमें छूट दी जाएगी पेपर में, ठीक है ना, कि इतने क्वेश्चंस आप कर लीजिएगा तो हम ऑर्थोग्राफिक यानी कि दोस्तों हम इसे हिंदी में कहते हैं लंबकोणीय प्रक्षेप, उसको छोड़ देंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करिए, ये आप जो सोच रहे हैं ये गलत सोच रहे हैं, ठीक है ना। अगर आप ये क्वेश्चन दोस्तों छोड़ करके आते हैं तो आपकी engineering drawing में जो ड्राइंग शीट होगी वो चेक नहीं की जाएगी, ठीक है। ये आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है दोस्तों, ठीक है। भले ही आप लोग क्या करिएगा, अदर चार क्वेश्चंस कर लीजिएगा, या तो फिर क्या होगा वो ट्वेंटी मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे अगर आपकी कॉपी चेक भी होती है तो। तो ये बात आपको बहुत बहुत अच्छे से नोट कर लेनी है, ठीक है ना। तो आज से हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों प्रोजेक्शन में orthographic projection. हालांकि प्रोजेक्शन मैंने बहुत बहुत पहले स्टार्ट कर दिया था, जिसमें दोस्तों आप लोगों का projection of point and projection of line, ये दो चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो उनको भी जा करके देखना है, जिसमें कि पॉइंट जो आपका होता है दोस्तों वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन उसका भी आता है, ठीक है, चार नंबर का, और वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बहुत सिंपल आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैंने बहुत बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों उसको समझाया हुआ है, तो उसको जाइएगा आप लोग और जा कर के समझिएगा, ठीक है। तो दोस्तों प्रोजेक्शन यानी कि प्रक्षेप क्या होता है, देखिए इन सब के बारे में बेसिकली हम लोग बातें कर चुके हैं, ठीक है। जब मैंने आप लोगों को प्रोजेक्शन ऑफ लाइन पढ़ाया हुआ था, सॉरी प्रोजेक्शन ऑफ पहले मैंने पॉइंट पढ़ाया हुआ था, तो उसके पहले मैंने आपको प्रोजेक्शन यानी कि प्रक्षेप से रिलेटेड पूरी की पूरी बेसिक थ्योरी आपको बताई थी। अगर आप लोगों में से किसी ने भी नहीं देखा है तो आपको करना क्या है, प्रोजेक्शन ऑफ लाइन, ठीक है।
या मैं कहूँ दोस्तों प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट, इन सब के पहले एक बेसिक वीडियो आपको आया था जिसमें मैंने आपको बताया था एचपी प्लेन क्या होता है, बीपी प्लेन क्या होता है, एक्स वाई लाइन क्या होगा, फ्रंट व्यू क्या होगा, टॉप व्यू क्या होगा, ये सारी बातें, क्योंकि उन सभी का भी यहाँ पर यूज़ होना है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा मैं हल्का से रिवीजन दूंगा, बट ज़्यादा डिटेल में उन सब के बारे में नहीं बताऊंगा, ठीक है ना। तो प्रक्षेप में दोस्तों हमें पढ़ना है पहले तो ऑर्थोग्राफिक, इसको आप हेडिंग लगा लीजिएगा जल्दी से, और जितने बेसिक टर्म्स मैं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं वे सारे बेसिक टर्म्स बताऊंगा जहां आपको प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि यहाँ से अब आगे क्या किया जाए, ठीक है। तो वही सारे टर्म्स मैं आपको नोट कराने वाला हूँ, हालांकि ये बुक्स में आपको कहीं पर भी नोटेड नहीं मिलेंगे, ठीक है ना। तो इसमें आपको लगाना है दोस्तों orthographic projection, ठीक है, orthographic projection, कौन सा प्रोजेक्शन पढ़ेंगे हम लोग, orthographic projection, ठीक है। और इसको दोस्तों हम बोलते हैं लंब कोणीय प्रक्षेप, ठीक है, क्या बोलते हैं, लंब कोणीय प्रक्षेप, समझ रहे हैं ना इतनी चीज़ को। चलिए तो दोस्तों जैसे कि हमने projection of line, projection of point पढ़ा था, तो उसमें हमने देखा था दोस्तों कि कोई भी अगर हमारा पॉइंट है, कोई भी हमारा लाइन है, तो वो क्या होता था, एचपी और बीपी प्लेन के बीच होता था, और जिसका हमें फ्रंट व्यू और हमें टॉप व्यू बनाना होता था, ठीक है। अब फ्रंट व्यू दोस्तों क्या होता है, तो फ्रंट व्यू दोस्तों आपका वह दृश्य होता है, वह व्यू होता है जब हम किसी बॉडी को सामने से देखते हैं, तो सामने से देखने पर जो व्यू हमें नज़र आता है, जो चीज़ हम सामने से देख रहे होते हैं उस बॉडी में, ठीक है, वो हमारा फ्रंट व्यू होता है, जो कि हमेशा आपका कहाँ बनता है, बीपी में बनता है, ठीक है। कहाँ बनता है दोस्तों, बीपी में बनता है, यानी कि वर्टिकल प्लेन में बनता है, ठीक है दोस्तों। इसको हम सम्मुख दृश्य भी कहते हैं, तो ये आपको याद रखना, यानी कि हम लोग इसे एलिवेशन भी बोलते हैं। और टॉप व्यू क्या होता है, टॉप व्यू होता है दोस्तों किसी भी चीज़ को ऊपर से देखा गया तो जो व्यू, जो दृश्य हमें उस बॉडी का दिखाई दिया, वो हम लोगों का टॉप व्यू कहलाता है। इसे हम प्लान कहते हैं, ठीक है। इसे हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं, आपका एक वर्ड और हिंदी में यूज़ होता है दोस्तों, उसे मैं थोड़ा सा एक मिनट थोड़ा सा इसको हिंदी में देख लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। इस वर्ड का जो नेम होगा आपका दोस्तों, इसे हम बोलते हैं, देखिए ऊपरी दृश्य तो कहते ही कहते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक वर्ड और यूज़ होता है, तो थोड़ा सा हिंदी मीडियम वालों के लिए है, एक मिनट रुकिएगा। इस वर्ड का नेम क्या है, थोड़ा सा अलग है हिंदी में, हालांकि अंग्रेजी में तो इसे हम टॉप व्यू ही कहेंगे, लेकिन दोस्तों इसको हिंदी में कहते हैं दोस्तों अनुविक्षेप। यस, क्या कहते हैं दोस्तों, अनुविक्षेप। मैंने बताया भी हुआ था शायद, तो इस वर्ड को भी यूज़ आपको करना होगा, ठीक है। यानी कि किसी भी बॉडी का ऊपर से जो देखा गया व्यू है उसे टॉप व्यू कहेंगे, या प्लान कहेंगे, या अनुविक्षेप कहेंगे, या ऊपरी दृश्य कहेंगे। अब देखिए ये मैं सारी चीज़ें नोटेड आपको करवा चुका हूँ, तो मैं इसीलिए इनको इन पर ज़्यादा जो है ध्यान नहीं दे रहा हूँ, यानी कि मैं नोट भी नहीं यहाँ पे कर रहा हूँ, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है ना। तो ये आप नोट के नोट जो है करते जाइएगा, ठीक है। और जो फ्रंट व्यू होता है उसे हम लोग उत्सेग, एक वर्ड होता है दोस्तों उत्सेग, इसको थोड़ा सा लिख लीजिए उत्सेग। अब ये हिंदी मीडियम वालों के लिए कन्फ्यूजन है, ठीक है। उत्सेग कहते हैं, या इसे हम लोग दोस्तों फ्रंट व्यू कहते हैं, या फिर इसे हम लोग एलिवेशन कहते हैं। ये क्या होता है, आप लोगों का फ्रंट व्यू होता है, आपका एलिवेशन होता है, आपका उत्सेग होता है, इसी को हम सम्मुख दृश्य भी कहते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों अभी जब हम प्रोजेक्शन ऑफ लाइन और प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट पढ़ते थे तो वहाँ हमें केवल दो चीज़ें बनानी होती थी दोस्तों, फ्रंट व्यू और हमें बनाना होता था टॉप व्यू। जो फ्रंट व्यू होता था वो हमारा वर्टिकल प्लेन में बन जाता था और जो टॉप व्यू होता था वो हम लोगों का हॉरिजॉन्टल प्लेन यानी कि एचपी में बन जाता था, राइट। दोस्तों अब जब हम orthographic projection पढ़ेंगे किसी भी बॉडी के लिए, किसी भी बॉडी के लिए जब हम orthographic projection खींचेंगे तो दोस्तों इसमें आपका फ्रंट व्यू भी बनेगा, टॉप व्यू भी बनेगा और इसमें एक चीज़ और इंक्लूड हो जाती है दोस्तों, साइड व्यू। अब ये साइड व्यू क्या होता है? साइड व्यू दोस्तों ये होता है कि अगर कोई बॉडीज आपकी रखी हुई है, कोई वस्तु आपकी रखी हुई है, तो जस्ट उसको आप लेफ्ट से या फिर जस्ट आप उसको राइट से देखते हैं तो जो व्यू आपको दिखाई देता है वही आपका दोस्तों साइड व्यू होता है। साइड व्यू मतलब साइड से देखा गया व्यू, ठीक है। अब साइड व्यू के भी बहुत सारे नेम होते हैं। साइड व्यू को दोस्त देखिए, साइड व्यू में अगर हम लेफ्ट से देखेंगे तो उसे हम कहेंगे लेफ्ट हैंड साइड व्यू, यानी हमने बाएँ से उसको देखा है। अगर राइट साइड से देख रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपकी कोई बॉडी है सपोज इस तरीके से, राइट, तो अगर आप यहाँ लेफ्ट से देखना चाहते हैं तो इसे हम कहेंगे लेफ्ट हैंड साइड व्यू, मतलब यहाँ का जो व्यू इसको दिखाई देगा, जो सरफेस इसका दिखाई देगा वो आपका लेफ्ट हैंड साइड व्यू होगा। और इस तरीके से जो व्यू आपका यहाँ से दिखाई देगा उसे हम लोग राइट हैंड साइड व्यू कहेंगे, ठीक है। और साइड व्यू को हम लोग दोस्तों हिंदी में कहते हैं पार्श्व दृश्य। क्या कहते हैं? पार्श्व दृश्य। ये चीज़ें आपको दोस्तों नोट करनी है, बहुत कंफ्यूज करेंगी आप लोगों को, ठीक है। सो प्लीज़ ये बेसिक वीडियो हुई है जिसमें आप लोग बहुत बहुत चीज़ें सीखेंगे, ठीक है। सो इसीलिए आपको वीडियो में कंटिन्यू बने रहना है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। तो आई होप इतनी चीज़ें आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। मैंने इतना आपको बताया हुआ है कि जो फ्रंट व्यू है, जो टॉप व्यू है, जो साइड व्यू है, ये तीनों व्यू आपके क्या होंगे, orthographic projection में बनाए जाएंगे, ठीक है। हालांकि अभी जब हम orthographic projection ना पढ़ करके जब हम projection of line, projection of point पढ़ते थे तो केवल और के-, केवल दोस्तों हम लोग फ्रंट व्यू और टॉप व्यू वहाँ पर जो है बनाते थे। अब एक बात आपके मन में आती होगी कि सर फ्रंट व्यू बनता था तो बीपी में बनता था, टॉप व्यू बनता था तो एचपी में बनता था, बट ये साइड व्यू किस प्लान में बनेगा आपका, मतलब किस तल में बनेगा दोस्तों। तो दोस्तों इसमें होता क्या है, हमने देखिए क्वाड्रेंट आपका पढ़ा हुआ है आपका दोस्तों, हमने यहाँ एचपी पढ़ा हुआ है, यहाँ हमने आपका बीपी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए फ्रंट व्यू हमारा बीपी में मिल जाएगा, टॉप व्यू हमारा एच में मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों जब साइड व्यू हमें निकालना होगा किसी भी बॉडी के लिए तो हम एक साइड प्लेन, ठीक है, क्या चीज़, साइड प्लेन क्या करेंगे, आपका एचपी और बीपी के बीच लेकर के आएंगे, ठीक है। जैसे कि जैसे कि दोस्तों चलिए मैं इस डायग्राम में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा देखिएगा, ये वही डायग्राम है जो मैं अक्सर आपके सामने रख करके आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आपको यहाँ से साइड व्यू बनाना होगा, मान लीजिए फर्स्ट एंगल में, तो यहाँ तो आपका फ्रंट व्यू बन जाएगा और यहाँ टॉप व्यू बन जाएगा। अब दोस्तों जब साइड व्यू बनाना होगा तो साइड व्यू कहाँ बनेगा आपका, साइड व्यू बनेगा दोस्तों जब आप साइड प्लेन को बीपी और एचपी के साइड में रख देंगे। अब साइड में रखने का मतलब इस तरीके से आप यहाँ एक प्लेन रख देंगे, यहाँ पे यहाँ पे जब आप प्लेन रखेंगे तो जब आप किसी भी यहाँ रखी हुई बॉडी को यहाँ से देखेंगे, यहाँ से, तो उसका व्यू, उसका परछाई जाकर के उस प्लेन से टकराएगा। देन आफ्टर इस बॉडी का व्यू आपको उस प्लेन में दिख जाएगा। यहाँ आप रख सकते हैं, थोड़ा सा इमेजिन करिएगा, ठीक है, थोड़ा सा इमेजिन करिएगा इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ से जब देखेंगे तो यहाँ से देख रहे हैं, यानी कि उसका लेफ्ट हैंड साइड व्यू आपको यहाँ मिलेगा। लेकिन अगर इसी बॉडी का आपको राइट से कोई व्यू देखना है, मतलब यहाँ कोई बॉडी है सपोज और उसका व्यू हमें राइट से देखना है, तो फिर आपको जो प्लेन रखना होगा दोस्तों, यहाँ रखना होगा सटा करके आपका एचपी और बीपी के साथ ऐसे, ठीक है। फिर आप वहाँ से देख लेंगे, ठीक है ना, क्या करेंगे वहाँ से आप लोग उस व्यू को देख लेंगे। तो ध्यान देना कि जब भी हमें orthographic projection में किसी बॉडी का क्या करना होगा दोस्तों, व्यू, और वो भी साइड वाला, तो हम एक साइड प्लेन को लेकर के आते हैं जो कि एचपी और बीपी के बीच हम लोग रखते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये तो थी इतनी बात जो कि आई होप आप लोगों को समझ में आ गई होगी। इसके बाद दोस्तों आपको समझना है प्रोजेक्शन जो हम बनाएंगे वो किस किस क्वाड्रेंट में बनाया जाएगा, ठीक है, किस किस क्वाड्रेंट में हमारा प्रोजेक्शन बनाया जाएगा। जैसे कि हमने प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट पढ़ा तो उसमें हमारा दोस्तों जो भी आप लोगों का व्यू होता था, यानी कि फ्रंट व्यू, टॉप व्यू, वो आप फर्स्ट एंगल में भी बना सकते थे। मेरा कहने का मतलब है आप लोग यहाँ एचपी और बीपी में बना सकते थे, मतलब एचपी के ऊपर और बीपी के सामने बना सकते थे, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और आप लोग सेकंड क्वाड्रेंट में भी बना सकते थे, मतलब बीपी के पीछे और एचपी के ऊपर। थर्ड में भी बना सकते थे, एचपी के नीचे और बीपी के पीछे। चौथे में भी आप बना सकते थे एचपी के नीचे और बीपी के सामने। लेकिन दोस्तों जो orthographic projection आपका बनता है वो केवल और केवल दो क्वाड्रेंट में बनता है, पहला फर्स्ट और ये आपका थर्ड। अब ये रीज़न क्यों है कि आपका फर्स्ट और थर्ड में ही बनाया जाता है, तो रीज़न दोस्तों ये है कि जैसा कि मैं आपको बार-बार बताता हूँ कि जब भी आपको दोस्तों फाइनली प्रोजेक्शन बनाना होगा, क्या बनाना होगा, फाइनली आपको प्रोजेक्शन बनाना होगा, तो आपको एचपी को क्या करना पड़ेगा, 90 डिग्री रोटेट करना पड़ेगा, और वो भी आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो जब आप एचपी को रोटेट करेंगे तो फर्स्ट एंगल के हिसाब से बीपी और एचपी एक स्ट्रेट लाइन में आ जाएंगे, जिससे आपको फ्रंट व्यू और आपका टॉप व्यू जो हो अच्छे से विजुलाइज होगा। लेकिन अगर आप सेकंड क्वाड्रेंट की बात करें तो जब हमें प्रोजेक्शन देखना होगा तो हमें फिर से एचपी को 90 डिग्री घुमाना होगा और ये इसके ऊपर ओवरलैप कर जाएगा, बीपी के ऊपर आ जाएगा। सो इसीलिए हम क्या करते हैं, सेकंड का यूज़ नहीं करते और हम फोर्थ का यूज़ नहीं करते। फोर्थ का क्यों नहीं करते? क्योंकि इसमें भी जब हम एचपी को रोटेट करेंगे, अब हम देखिए फोर्थ को लेकर चल रहे हैं तो यहाँ बॉडी होगी तो यहाँ से ये ओवरलैप करके इसी के ऊपर आ जाएगा, तो फिगर बिल्कुल आपका मिक्स हो जाएगा, उसी में फ्रंट व्यू चला जाएगा, उसी में आपका क्या हो जाएगा, टॉप व्यू चला जाएगा। सो इसीलिए हम लोग सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में जो है आपका प्रोजेक्शन नहीं बनाते, ठीक है। चलिए अब इसके बाद दोस्तों आप लोग नोट कीजिएगा, जब आपका प्रोजेक्शन, कौन सा projection, orthographic projection first quadrant में बनाया जाता है तो उसे हम लोग कहते हैं फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन। ये आपको याद रखना, यही टर्म्स आपके क्वेश्चन में आएंगे, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है। First angle projection, first angle projection को हम बोलते हैं दोस्तों प्रथम कोणीय प्रक्षेप। यही टर्म आपके दिए जाएंगे कि निम्नलिखित चित्र का प्रथम कोणीय प्रक्षेप, ठीक है, प्रथम कोणीय प्रक्षेप में क्या करिए, इसका प्रक्षेप खींचिए या प्रथम कोणीय प्रक्षेप खींचिए, ऐसा कुछ करके आपका क्वेश्चन आएगा, यानी फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन खींचिए या बनाइए, तो इसे हम बोलेंगे प्रथम कोणीय प्रक्षेप, ठीक है। और दोस्तों यही अगर हमारा जो प्रोजेक्शन बन रहा है वो आपका थर्ड में बन रहा है तो उसे हम बोलेंगे थर्ड एंगल प्रोजेक्शन। क्या बोलेंगे? Third angle projection, third angle projection. और दोस्तों यहाँ से थ्योरेटिकली क्वेश्चन भी आते हैं आपके, तो वो भी मैं यहीं से कवर कराने वाला हूँ, सो इसलिए आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। तृतीय कोणीय प्रक्षेप, ठीक है, जितनी चीज़ें बताई जा रही हैं प्लीज़ करके इनको अच्छे से नोट करते जाना। अगर व्यू हमारा फर्स्ट एंगल में बन रहा है तो उसे हम बोलेंगे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन, और अगर थर्ड में बन रहा है तो उसको हम बोलेंगे दोस्तों थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है ना। तो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का मतलब क्या होगा, थोड़ा सा ये हम लोग समझते हैं दोस्तों। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का मतलब ये होगा कि जो आपकी बॉडी रहेगी, ध्यान दीजिए दोस्तों, आपकी जो बॉडी रहेगी वो एचपी के ऊपर और बीपी के सामने रहेगी, यानी कि बॉडी आपकी यहाँ दी जाएगी आपको, जब आपको प्रोजेक्शन खींचना होगा आपका फिगर इस तरीके से दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए फिगर आपका एचपी बीपी में रखा हुआ नहीं होगा, आपका फिगर दिया जाएगा केवल। और अगर बोला है फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन खींचिए तो यानी कि इमेजिन करना पड़ेगा कि वो एचपी और बीपी में कुछ इस तरीके से रखी हुई है, ठीक है। तो यही होगा आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन, यानी कि इसमें आपका बॉडी एचपी के ऊपर और आपका बीपी के सामने रखा होगा, तभी इस बॉडी का आपका क्या होगा, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन बनाया जाएगा। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में तीन चीज़ें बनाई जाएंगी और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन भी बनाई जाएंगी। क्योंकि हम ऑर्थोग्राफिक पढ़ रहे हैं तो मैंने बताया कि फ्रंट व्यू भी बनाना पड़ेगा, टॉप व्यू भी बनाना पड़ेगा, साइड व्यू भी बनाना पड़ेगा। तो इस बॉडी का फ्रंट व्यू बनाने के लिए सामने से देखेंगे तो व्यू यहाँ मिल जाएगा, टॉप व्यू यहाँ से बनाएंगे यहाँ दिख जाएगा तो यहाँ बन जाएगा। लेकिन दिक्कत होती है साइड व्यू की। तो साइड व्यू के लिए मैंने बता दिया कि अगर आपको यहाँ से लेफ्ट वाला साइड व्यू बनाना है तो पीछे एक प्रोजेक्शन प्लान आप लगा दीजिएगा, तो इसका व्यू क्या है इस पीछे वाले पर्दे पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ से राइट हैंड साइड व्यू जो है दोस्तों बनाना है तो यहाँ आप लगा दीजिएगा, आप यहाँ आगे से देख लीजिए, ठीक है। मैंने अभी दिखाया आपको एच पी और बी पी में, तो इसका राइट हैंड साइड व्यू आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या होगा, अब देखिए आपका मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में डिफरेंस लिखने के लिए भी आ जाता है। तो अभी मैं वो सारे पॉइंट्स आपको बता दूंगा, जो मैं बोल रहा हूँ जस्ट वही नोट करना है, कुछ अलग से भी नोट नहीं करना है, ठीक है। तो अब देखिए थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या होगा, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में हमारा कुछ इस तरीके से कंडीशन बनेगा, एच पी होगा यहाँ पे और बी पी होगा यहाँ पे, यानी कि बॉडी आपकी एच पी के नीचे और आपकी बी पी के पीछे रखी रहेगी, ठीक है। और फिर आप यहाँ से देखेंगे तो इसका क्या होगा दोस्तों, जो फ्रंट व्यू होगा वो बीपी में यहाँ मिल जाएगा और जो टॉप व्यू ऊपर से देखेंगे वो आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। और साइड व्यू के लिए क्या करेंगे, आप एक प्लेन यहाँ लगा लेंगे तो आपको राइट हैंड साइड व्यू और आपको लेफ्ट हैंड साइड व्यू भी मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो इतनी चीज़ आप लोगों को नोट कर लेनी है दोस्तों। इसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन और आपका थर्ड एंगल प्रोजेक्शन के बीच डिफरेंस लिखने के लिए आता है, जिसमें आप लोगों को चार से पाँच पॉइंट लिखने होते हैं। तो देखिए मैं अभी बोल देता हूँ जो मैंने आपको बताया हुआ है, नोट कर लीजिए प्लीज़ करके, क्योंकि ये भी आपका यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, तो आपका अगर डिफरेंस लिखने के लिए आता है कि आप फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन और आप थ-, जो है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में डिफरेंस लिखिएगा, तो कैसे लिखेंगे, तो आप फर्स्ट एंगल में लिखेंगे कि इसमें जो बॉडी होती है वो हमारी एचपी के ऊपर तथा बीपी के सामने ली जाती है, जबकि थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में जो बॉडी ली जाती है वो एचपी के नीचे और बीपी के पीछे ली जाती है। तो एक पॉइंट आपका यहाँ से कंप्लीट हो गया। क्या हो गया, एक पॉइंट आप लोगों का यहाँ से दोस्तों क्या हो गया, कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसको आप लोगों को क्या करना, अच्छे से नोट कर लेना, ओके दोस्तों। चलिए इसके बाद दोस्तों दूसरा पॉइंट आप लोग नोट करेंगे कि जो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन होता है उसमें जो बॉडी रहेगी, जो बॉडी आपकी रहेगी दोस्तों वो क्या होगी, आपकी दर्शक यानी कि हम लोगों के और आपकी प्लेन इनके बीच में होती है। क्यों? क्योंकि हम जब बॉडी को देखेंगे तो यहीं कहीं से तो देखेंगे खड़े होकर के, तो अब हमारी जो बॉडी होगी वो हमारे और हमारे प्लेन्स, जो प्लेन्स हमने ले रखे हैं उनके बीचों बीच यहाँ रखी होगी। देखिए ये बीच में है, यहाँ प्लेन्स, यहाँ हम हैं, ठीक है। तो ये आपको फर्स्ट एंगल में लिखना है। लेकिन थर्ड एंगल में क्या होगा, हम यहाँ खड़े होंगे और हमारी जो बॉडी होगी वो क्या होगी दोस्तों, आपका प्लेन के भी बाद होगी, प्लेन के भी बाद होगी, यानी कि हम और हमारे प्लेन्स इनके बीच बॉडी आपकी नहीं होगी, ठीक है। इतना चीज़ आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए।
इसके बाद नोट करना कि क्या होगा, बॉडी जो है आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में हम और हमारे प्लेन्स के बीच में होने के कारण इसका जब व्यू देखा जाता है तो व्यू क्या होता है दोस्तों, पीछे आपका प्रोजेक्शन जो है आपका क्या होगा, यहाँ बनेगा प्लेन्स पर, ठीक है। लेकिन थर्ड एंगल में प्रोजेक्शन में क्या होगा कि जो व्यू आपको मिलना होगा वो आपका यहाँ जो व्यू आगे मिलना चाहिए वो आगे ना मिल करके इस प्लेन पर मिलता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को दो से तीन पॉइंट्स नोट करना है और इसके बाद दोस्तों एक पॉइंट्स आपको और बहुत अच्छी तरीके से नोट करना है और ये पॉइंट्स तो आपको सारे के सारे ही नोट करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अभी मैं थ्योरी शो कर दूंगा, यानी कि क्या क्या डिफरेंस है बेसिकली, तो वो पढ़ लेना, लेकिन वही सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई हुई हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ करके उनको नोट कर लेना, ठीक है। तीन पॉइंट्स मैं आपको बता चुका हूँ इसमें रिलेटेड। इसके बाद दोस्तों चौथा पॉइंट आप नोट कर लेना कि फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में जो आपका फ्रंट व्यू होगा वो आपका क्या होगा, एक्स वाई लाइन से ऊपर बनेगा, ठीक है। और जो टॉप व्यू होगा कहाँ बनेगा, एक्स वाई लाइन से नीचे बनेगा। क्यों बनेगा, क्योंकि फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन है और फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में फ्रंट व्यू यहाँ बन जाएगा और एच व्यू को नीचे रोटेट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, टॉप व्यू नीचे चला जाएगा, यानी कि एक्स वाई लाइन के ऊपर फ्रंट व्यू और आपका एक्स वाई लाइन के नीचे आपका टॉप व्यू चला जाएगा। और जो साइड व्यू है वो कहाँ जाएगा, तो साइड व्यू हमेशा दोस्तों फ्रंट व्यू के साइड में चिपका रहता है। किसके साइड में चिपका रहता है, आपका फ्रंट व्यू के साइड में चिपका रहता है। ये नोट कर लीजिए, अभी इसकी कंडीशन है तो मैं आपको लिखवा दूंगा, ठीक है। जबकि थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में दोस्तों आपका फ्रंट व्यू नीचे चला जाएगा और आपका जो टॉप व्यू होगा वो ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और साइड व्यू कहाँ जाएगा, तो साइड व्यू मैंने बता दिया कि हमेशा आपका फ्रंट व्यू के साइड में ही चिपका रहता है, ठीक है। तो यानी कि ये भी बेचारा एक्स वाई लाइन के नीचे ही बनेगा, ठीक है। तो ये दो पॉइंट्स आपको और नोट कर लेने हैं अच्छे से, ठीक है। तो नोट करिए, फिर हम मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की ओर। आपके मैंने चार पॉइंट्स बोल दिए, नोट कर लीजिए। अब हम बढ़ते हैं पाँचवें पॉइंट्स की ओर, ठीक है। तो दोस्तों पांचवा पॉइंट्स क्या कहता है दोस्तों कि जब भी आप किसी भी बॉडी का फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से प्रोजेक्शन खींचेंगे, क्या खींचेंगे, प्रोजेक्शन खींचेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये आपका कोई बॉडी है, इस बॉडी का आपको मान लीजिए सपोज कोई प्रोजेक्शन खींचना है, मान लीजिए मैं ये थ्री डी थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूँ, अगर आप लोगों को ये थोड़ा सा जो है दिखे रहे, ठीक है। ये देखिए आपका मैंने थोड़ा सा थ्री डी करने की कोशिश करी है। तो अगर ये कोई आपकी बॉडी है और इसका प्रोजेक्शन बनाना, तो प्रोजेक्शन में हमें तीन चीज़ ही बनानी होती है। देखिए पहला टॉप व्यू, इसके बाद हमें बनाना होगा दोस्तों फ्रंट व्यू, इसके बाद हमें बनाना होगा साइड व्यू। तीन व्यू ही हमें दोस्तों जो है बनाने होते हैं। अब देखिए टॉप व्यू जो होगा दोस्तों वो तो हमेशा ऊपर से ही देखा जाएगा उस बॉडी का, लेकिन फ्रंट व्यू और साइड व्यू इनकी पोजीशन चेंज कर देता है। कभी-कभी क्वेश्चन में आपका ये फ्रंट व्यू यहाँ लगा करके दे देगा और कभी साइड व्यू यहाँ लगा करके दे देगा, ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों होता क्या है, अगर हम लोग इस बॉडी का फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन बना रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान देना, यहाँ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपकी स्टार्ट हो रही है। फर्स्ट आपका जो है एंगल प्रोजेक्शन में अगर आप बना रहे हैं तब क्या होगा दोस्तों, अगर आप फर्स्ट एंगल में बना रहे हैं इसको, तो जैसा कि मैंने बता दिया कि आपका एक्स वाई लाइन होगा और एक्स वाई लाइन से आपका क्या होगा, आपका दोस्तों फ्रंट व्यू ऊपर होगा और आपका टॉप व्यू जो होगा नीचे होगा। मैंने यही तो आपको बताया है फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन के लिए, ठीक है। तो दोस्तों फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में क्या होता है, इन दोनों व्यूज़ की यानी कि फ्रंट व्यू और टॉप व्यू, इनकी पोजीशन आपकी चेंज हो जाती है। अगर फिगर में आपका फ्रंट व्यू यहाँ लगा कर लगा करके दे दिया, यानी एरो के हिसाब से ऐसे, और साइड व्यू यहाँ से लगा करके दे दिया, तो अब जो इसका प्रोजेक्शन बनेगा फाइनली, तो फ्रंट व्यू आपका लेफ्ट में चला जाएगा और साइड व्यू आपका कहाँ चला जाएगा, राइट में। तो फ्रंट व्यू यहाँ बनेगा और आपका दोस्तों इसकी साइड में चला जाएगा आपका यहाँ देखिए साइड व्यू, क्योंकि मैंने आपको अभी जस्ट बताया है कि अगर आपका फ्रंट व्यू बन गया, टॉप व्यू बन गया और साइड व्यू बनाना है तो उसको हमेशा फ्रंट व्यू की साइड में ही चिपका देंगे। लेकिन दिक्कत ये आती है कि साइड व्यू आगे आएगा या फ्रंट व्यू आगे आएगा, ये आपको दिक्कत जो है फेस करनी होती है। तो मैंने आपको बता दिया कि अगर फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन है तो उसमें क्या होगा, अगर आपका फ्रंट व्यू यहाँ दिया है तो वो यहाँ बनेगा, यानी ये राइट में था, बना कहाँ, लेफ्ट में। साइड व्यू कहाँ था, लेफ्ट में था, बना कहाँ, राइट में, ठीक है, इतना याद रखना। और आपका टॉप व्यू हमेशा फ्रंट व्यू के नीचे ही बनता है, तो ये थोड़ा सा आपको नोट करना है, ठीक है। अब दोस्तों ये कंडीशन अगर आपकी ये वाली कंडीशन ऐसी होती, ये कंडीशन अगर आप लोगों की मान लीजिए ऐसे होती, देखिए कैसे, यही कंडीशन अगर आप लोगों की ऐसे दी जाती दोस्तों, यही मिस्टेक करेंगे आप लोग, प्लीज़ करके समझ लीजिएगा। देखिए फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन ही बना रहे हैं और ये देखिए टॉप व्यू तो हम ऊपर से ही देखेंगे। अब इसमें अगर आपके क्वेश्चन में दे दिया है कि साइड व्यू यहाँ से देखिए और आप लोग फ्रंट व्यू यहाँ से देखिए, तो इसमें क्या होगा, रूल वही है कि आपका जो फ्रंट व्यू होगा वो एक्स वाई लाइन के ऊपर ही बनेगा। तो मैंने ये एक्स वाई लाइन ले ली और ये मैंने फ्रंट व्यू जो है बना लिया, ठीक है। और मुझे ये भी पता है कि फ्रंट व्यू के नीचे मेरा टॉप व्यू बनता है, तो मैंने टॉप व्यू भी जस्ट उसी के नीचे ड्रॉ कर लिया। लेकिन बात ये आती है कि अब साइड व्यू कहाँ जाएगा, साइड व्यू बनना तो फ्रंट व्यू के लेफ्ट में ही है, लेकिन लेफ्ट में यहाँ बनना है कि यहाँ बनना है, तो मैंने बता दिया कि इन दोनों की पोजीशन चेंज हो जाती है। तो फ्रंट व्यू लेफ्ट में तो फ्रंट व्यू राइट में जाएगा, ठीक है, और साइड व्यू राइट में तो यहाँ लेफ्ट में चला जाएगा, यानी कि फ्रंट व्यू कहाँ होगा, राइट में, ठीक है, और आपका साइड व्यू होगा लेफ्ट में, यानी साइड व्यू यहाँ जाएगा, यहाँ, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये दो कंडीशन बना करके नोट कर लीजिए। अगर किसी क्वेश्चन में आपके इस तरीके से फिगर दिए हैं, इस तरीके से, ठीक है, जिसमें फ्रंट व्यू यहाँ से शो कर रखा, एरो के द्वारा शो करेगा, और साइड व्यू यहाँ से शो कर रखा है, तो देख लेना उसमें आपका फ्रंट व्यू यहाँ बनेगा, साइड व्यू यहाँ, और फ्रंट व्यू के जस्ट नीचे आपका टॉप व्यू बनता है, ओके। और देखिए अगर फिगर ऐसा दिया है तो इस फिगर में क्या करेंगे, इस फिगर में दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जो साइड व्यू होगा वो लेफ्ट में चला जाएगा और जो फ्रंट व्यू होगा वो राइट में चला जाएगा, और फ्रंट व्यू के नीचे ही हमेशा टॉप व्यू बनता है। ये केवल कंडीशन फर्स्ट एंगल के लिए थी, ध्यान देना, मैंने हेडिंग भी यहाँ पे लगा रखा है पहले से। जबकि आपका दोस्तों थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में ऐसा नहीं होता है, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में ऐसा नहीं होता है। थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या होता है कि अगर वस्तु आपको लेफ्ट से देखना है तो जो व्यू बनेगा उसका लेफ्ट में ही बनेगा, यानी कि अगर यही पहली कंडीशन में ले लूँ, ये वाली देखिए, ये वाली जिसमें फ्रंट व्यू यहाँ है, टॉप व्यू आपका यहाँ हो गया और साइड व्यू आपका यहाँ हो गया। तो देखिए किस तरीके से मैं बोलना बोलना चाहता हूँ, मैं बोलना चाहता हूँ इस तरीके से। देखिए ये कोई सपोज बॉडी है आपकी थ्री डी, ठीक है, इस तरीके से। तो इसमें आपका देखिए टॉप व्यू तो हमेशा टॉप से ही देखा जाएगा, मैंने बताया हुआ है। अब देखिए आपका फ्रंट व्यू यहाँ से दे दिया, साइड व्यू आपका यहाँ से दे दिया, ओके, ठीक है, समझ गए ना इतनी चीज़ को। अब इसका कहेगा प्रोजेक्शन खींचिए, देख लीजिए कंपेयर करके समझना। फर्स्ट एंगल में ऐसा बन रहा था, ये देखिए ऐसे, अब थर्ड में बनाना है तो मैंने बताया था थर्ड में आपका जो फ्रंट व्यू होगा वो एक्स वाई लाइन के नीचे चला जाएगा, तो ये एक्स वाई लाइन और ये कहीं नीचे आपका फ्रंट व्यू आ गया, ठीक है। और फ्रंट व्यू के नीचे यानी कि आपका जस्ट ऊपर ही आपका क्या बनेगा दोस्तों, टॉप व्यू बनेगा, ठीक है, क्योंकि फ्रंट व्यू टॉप व्यू आपस में ऊपर नीचे ही तो बनते हैं। तो ये आपका टॉप व्यू हो गया, ये आपका फ्रंट व्यू हो गया। लेकिन दिक्कत ये आती है आप लोगों की कि अब जो साइड व्यू है वो कहाँ जाएगा, तो यहाँ देखें ना, यहाँ पोजीशन चेंज नहीं होती है दोस्तों। अगर साइड व्यू लेफ्ट से देखा जा रहा है तो लेफ्ट में ही बनेगा, फ्रंट व्यू राइट से देखा जा रहा है तो राइट में ही बनेगा, यानी कि साइड व्यू आपका कहाँ बनेगा दोस्तों, यहाँ पे बनेगा। कहाँ पर बनेगा, यहाँ पर, लेकिन किसके, फ्रंट व्यू के साइड में। तो फ्रंट व्यू ये रहा, इसके साइड में ये आपका बनेगा। अब आप डाउट में जाते होंगे कि कभी-कभी फ्रंट व्यू के साइड में तो नहीं बनेगा, तो एक स्टार पॉइंट लगा करके नोट कर लीजिएगा कि टॉप व्यू हमेशा अकेला बनता है। तो देखिए यहाँ भी टॉप व्यू अकेला है, इसके साइड में कोई नहीं है, यहाँ भी टॉप व्यू अकेला है, अकेला देखिए साइड में कोई नहीं है, और आपका यहाँ भी अकेला है, ठीक है। तो ये आपने सीखा कि थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में इनकी पोजीशन चेंज नहीं होगी। अगर साइड व्यू आप लेफ्ट से देख रहे हैं, ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है, ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है, ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है। तो लेफ्ट से साइड व्यू देखा था इसलिए नीचे लेफ्ट में साइड व्यू बन गया, फ्रंट व्यू राइट से देखा था तो इसलिए नीचे फ्रंट व्यू बन गया राइट में। अब नीचे क्यों बना, क्योंकि ये थर्ड एंगल प्रोजेक्शन है भैया, और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में आपका क्या होगा दोस्तों, आप लोगों का जो देखिए क्या हो जाएगा, आपका एच पी प्लेन ऊपर चला जाएगा, यानी कि टॉप व्यू ऊपर बनेगा। तो टॉप व्यू ऊपर तभी तो बना है। अब देखिए यही पोजीशन अगर आपकी ऐसी हो जाती, यही पोजीशन अगर आपकी ऐसी हो जाती, क्वेश्चन बता रहा हूँ यही टाइप के क्वेश्चन आपके दिए जाएंगे, बस पोजीशन चेंज करके दे देगा और इसी में आप मिस्टेक कर देंगे। टॉप व्यू हमेशा यहीं आपका दिया जाएगा। अब देखिए इसमें आपका साइड व्यू दे दिया यहाँ से, और यहाँ से दे दिया आपका फ्रंट व्यू, ओके, क्या दे दिया, फ्रंट व्यू दे दिया। तो ऐसी कंडीशन में इसका कैसे बनेगा, तो एक्स वाई लाइन खींची, और आपको पता है कि हम थर्ड एंगल में बना रहे हैं तो हमारा टॉप व्यू ऊपर होगा और टॉप व्यू के जस्ट नीचे हमारा दोस्तों क्या होगा, फ्रंट व्यू होगा, ठीक है ना। इतनी चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई, बस कंफ्यूजन होती है तो साइड व्यू की, अब ये साइड व्यू कहाँ जाएगा, तो ये थर्ड में है, मैंने बताया इनकी पोजीशन चेंज नहीं होती है। फ्रंट व्यू लेफ्ट में है तो फ्रंट व्यू लेफ्ट में ही रहेगा, साइड व्यू आपका राइट में है तो साइड व्यू राइट में ही रहेगा, और साइड व्यू हमेशा फ्रंट व्यू के बगल में ही बनता है, और जो टॉप व्यू होता है वो आपका हमेशा अकेला बनता है। तो ये कंडीशन आप देख लीजिएगा, अगर आपको ये फिगर रट गए इस तरीके से रट लीजिएगा कि टॉप व्यू यहाँ से है वो तो हमेशा ऊपर से रहेगा, बस पोजीशन चेंज होती है तो फ्रंट व्यू और आपका साइड व्यू की। तो अगर फर्स्ट एंगल में ये कंडीशन है तो यहाँ फ्रंट व्यू, यहाँ साइड व्यू, यहाँ टॉप व्यू।
यहाँ देखिए अगर आपका इन्हीं की पोजीशन आपस में चेंज कर दी ऐसे, तो फर्स्ट एंगल में इनकी पोजीशन हमेशा चेंज होती है, यानी साइड व्यू लेफ्ट में फ्रंट व्यू राइट में। तो देखिए साइड व्यू लेफ्ट में फ्रंट व्यू आपका राइट में चला गया, ठीक है। इसी तरीके से थर्ड में देखिए, थर्ड में क्या होगा, आपका टॉप व्यू ऊपर चला जाता है, फ्रंट व्यू नीचे चला जाता है, लेकिन पोजीशन चेंज नहीं करेंगे इनकी, ठीक है। फर्स्ट में ही करते हैं केवल और केवल, ठीक है। अब वो रोटेशन पर डिपेंड होता है दोस्तों, तो उतना डिटेलिंग में हम नहीं जाएंगे क्योंकि हमारे पास बहुत बहुत कम टाइम बचा हुआ है, राइट। जैसे हम लोग लाइन में और पॉइंट में देखे थे कि प्रोजेक्शन बनाना है तो हम एच पी को 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाना होता है। इसी तरीके से दोस्तों इसमें भी हम एच पी को 90 डिग्री घुमाते हैं क्लॉकवाइज, लेकिन साथ में हमने जो प्रोजेक्शन प्लेन लिया हुआ था उसको भी हम 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं। किस कैसी दिशा में घुमाते हैं, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो वो अब सारा हम इतना डिटेलिंग में नहीं जाएंगे क्योंकि थोड़ा ना वो हमसे पूछना है, बट लेकिन माइंड में आपको वो चीज़ सेट करके रखनी है कि जब ऐसा भी पूछेगा तो ऐसा बनेगा, ऐसा पूछेगा तो कंडीशन ऐसी रहेगी, ठीक है, और ऐसा पूछेगा तो ऐसा रहेगा। बस ध्यान देना है फर्स्ट है कि थर्ड है। फर्स्ट है तो पोजीशन चेंज हो जाएंगी। यहाँ देखिए साइड व्यू यहाँ आपका लेफ्ट में था बट राइट में पहुँच गया, और यहाँ राइट में था तो यहाँ लेफ्ट में पहुँच गया, जबकि थर्ड में ऐसा नहीं होता है। तो इतनी चीज़ आई होप आप लोगों को समझ में आ गई होगी। इसको आप लोग क्या करिए, जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर मैं और कुछ पॉइंट्स बताता हूँ और फिर आपको क्वेश्चंस की ओर ले चलूँगा। अब दोस्तों एक स्टार पॉइंट यहाँ से नोट कर लीजिए। जब भी हम लोग फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू बनाएंगे तो सबसे पहले क्या बनाएंगे, तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बनाएंगे फ्रंट व्यू ईजिली करने के लिए। देन फ्रंट व्यू के बाद दोस्तों हम बनाएंगे टॉप व्यू। क्या बनाएंगे, टॉप व्यू। जैसे इसका बनाना था तो इसमें सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन को ऊपर ले जाएंगे तो टॉप व्यू बन जाएगा, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों साइड व्यू बनाने के लिए क्या करते हैं, तो नोट कर लीजिए, साइड व्यू बनाने के लिए हम लोग फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन सीधे प्रोजेक्ट करते हैं, जबकि टॉप व्यू को क्या करते हैं हम लोग यहाँ से दोस्तों 45 डिग्री क्या करते हैं, ऐसे रोटेट करते हैं। इसकी प्रोजेक्शन को हम लोग 45 डिग्री पर क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, ठीक है। इतनी चीज़ आप लोग समझ लेना। यहाँ हम 45 डिग्री पर ऐसे खींचेंगे और ऐसे भी हम लोग रोटेट करेंगे। देखिए ना कैसे, मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पर साइड व्यू निकालना है तो यहाँ से मैं ऐसे करके 45 डिग्री पर ये ऐसे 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 मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ से ले जाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को बहुत बहुत अच्छे तरीके से नोट कर लेना। यानी कि ये जो लाइन हम खींच रहे हैं ना, ये वाली, ये हमारी 45 डिग्री पर है, ठीक है। ये प्रोजेक्शन तो 90 पर ही जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये आपको नोट करना है। अगर इसमें हमें प्रोजेक्शन ले जाने हैं तो प्रोजेक्शन दोस्तों हम कैसे ले जाएंगे, टॉप व्यू, टॉप व्यू को देखिए हम ऐसे ले जाएंगे। इसका प्रोजेक्शन कैसे जाएगा, ये ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे। तो ये अभी क्वेश्चन कराएंगे तो वहाँ समझा दे, समझा देंगे हम आपको, ठीक है। इसमें देखिए टॉप व्यू ऊपर ऊपर है आपका, साइड व्यू बनाना है तो यहाँ से लाइन खींचेंगे और इसकी प्रोजेक्शन ऐसे लाएंगे यहाँ पे ऐसे, और इसके सीधे ले जाएंगे तो यहाँ आपका साइड भी बन जाएगा, ठीक है। इसके मैंने आपको बता ही दिया। तो इतनी चीज़ें दोस्तों आपको नोट करना है आज के लिए, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब दोस्तों आपका फर्स्ट एंगल थर्ड एंगल का साइन भी आपके एग्जाम में कभी-कभी बनाने के लिए आ जाता है, तो चलिए वो भी मैं आपके सामने शो अप कर देता हूँ। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको माइंड में सेट कर लीजिए। देखिए दोस्तों ये आपका फर्स्ट एंगल का साइन होता है। अब ये साइन आपको रटना पड़ेगा, जैसे आप लोग समझते हैं ना कि अल्फा का साइन ये होता है, तो ऐसे इसका भी साइन यही होता है और ये आपको रटने पड़ेंगे अगर आपके एग्जाम में आते हैं। ये थर्ड का है, ये फर्स्ट का है और ये फर्स्ट एंगल थर्ड एंगल में डिफ्रेंशिएशन, तो इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो फिर मिलेंगे कल दोस्तों, और कल हम बनाएंगे क्वेश्चंस, ठीक है। यानी कि हम फर्स्ट एंगल थर्ड एंगल में किसी भी, अ, फिगर का हम लोग क्या करेंगे, प्रोजेक्शन बनाना सीखेंगे। तो प्लीज़ करके ये जो पॉइंट्स मैंने बताए हैं इनको नोट करना, तभी जाकर के आपको कल कुछ समझ में आने वाला है, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करिए ताकि मुझे भी पढ़ाने में बहुत बहुत मज़ा आए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thanks for watching.